तो खलो दोस्तो कैसे हो फिर से एक बार स्वागत है हमारे सचेल olha करें यूट्यूब चैनल म Vishos में इस चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करëं वीडियों अच्छा है लाइक और कमेंड जरूर करें दोस्तों आज के वीडियों में बताने वाला है के स्पीकर का पपर्दा कैसे रिपिरिंग किया जाता है यानि स्पीकर का पर्दा अगर फट जाए तो उसको ने सब्सक्राइब को बताएंगे देखें दोस्तों इस तरीका से आप लोग अच्छे से सपाइब कर लें फिर आपको बताते हैं पड़ा कैसे लगता तो दोस्तों यहां पर यह गिलू है गिलू को इस परदे में लगाएंगे दूसरा परदा यह है जो उपर से लगाएंगे तो देखे इस तरीका से गिलू लगता है ध्यान से देखेंगे तभी समझ में आएगा देखे इस तरीका से गिलू को लगा लेंगे देख रहे हैं आप लोग इस तरीका से गिलू लगा लेंगे दोस्तों गिलू लगाने के बाद इस पर्दे को फीट करेंगे पर्दे को फीट करेंगे इसी में क्वाइल भी फीट करते हैं तो देखे किस तरीके से coil को fit किया जाता है एक coil जो है speaker के दुकान पे जो यहाँ speaker मिलता है वहाँ यह सारे चीज मिल जाते हैं परदे भी मिल जाते हैं इसका एक coil है तो coil को देख लेंगे जिधर तार जोड़ने वाला होगा उधर इसको उस तरफ करके बैठाएंगे देखे इस तरीके से जिधर तार जोड़ने वाला है इधर तार जोड़ने वाला है इधर हम इसको बैठा रहे हैं तो दोस्तो इस तरीके से इसको बैठा लेना है बैठा के इसको अच्छे से जिसका इसका coil जो है इसको बहुत अच्छे से मिलाना पड़ता है इसलिए कि इतना जगा इसमें रहता है बहुत कम जगा रहता है उसी के बीच बैठाना रहता है और दोनों तरफ यह देखना रहता कि दोनों तरफ में कहीं भी लड़े नहीं तो इस तरीके से इसको आराम से बैठाया जाता है दे देख लीजे के इस तरीके से मिला मिला कर इसको बैठाना है और ऊपर नींचे इसको कर के देख लेना है ताकि कहीं से अगर दोस्तों फंस और ѓए तो आपका इस पीकर सही आवाज नहीं देगा जैसी 수师 ध्यान से बैठा देना है तो दोस्तों देखिए अभी जो है क्वाइल बैठ गया पहला परदा भी बैठ गया अब दूसरे परदे को दिखाएंगे आपको कैसे बैठेगा उसे तो दोस्तों इस तरीके से देखिए क्वाइल को एक पर लिका लेते हैं उसके बाद देखिए इ इस तरीका से आप लोग जरूर दबालें, देखिए कैसे दबा रहें, इस तरीका से दोस्तो कोयल को बैठा लेंगे, देखिए, उसके बाद चारो तरफ से गिलू डालेंगे, कोयल जो है, इसका जो कोयल लपेटा रहता है, वो ठोड़ा सा बाहर रहता है, और ठोड़ा सा अं नहीं चलेगा और ज्यादा उपर हो जागा तो भी नहीं चलेगा को बैठा देते हैं देखिए अभी बैठ गया और थोड़ा थोड़ा दबा के देख रहे हैं कि यहां फंस तो नहीं रहा है दोस्तों थोड़ा गिलू ज्यादा गिर गया है इसलिए इसको थोड़ा थोड़ा साइड में कर देंगे तो इस चीज के ध्यान जरूरी देना है कि इसके साइड में गैप न रह जाए अगर गैप रह जाए तो साउंड अच्छा नहीं आएगा तो इस तरीके से अभी कंप्लीट हो गया है कौई अब इसका वाइरिंग करेंगे तो दोस्तों देख रहे होंगे कितना कौईल इसके अंदर गया है और कितना बाहर है तो आप लोग को दीख रहा होगा देखिए अहां से कौईल दीख रहा है थोड़ा से कौईल यानि दो मिली जो है कौईल उपर है और बाकी सब अंदर है देख रहे हैं ध्यान से देख ताकि कहीं से गैप न रह जाए इस तरीके से देखे कितना गिलू डाल दिया है थोड़ा जादा हो जाएगा चलेगा देखे दबा के देख रहे हैं अगर फंसेगा तो स्पिकर का आवाज सही नहीं आएगा इस तरीके से देख लिजे दोस्तो इस गिलू को इस्तमाल जब करते हैं इस गिलू को यह वह सश्ता आता है इस गिलू को इसका कम रहता है तो इसके जादा लगता है तो इसके उज़े से हम फिपी कुक का इस्तभाल करते हैं ताकि यह अच्छे से पकड़ ज्यादा हो जाए तो दोस्तो इस तरीके से कुछ देर इसको छोड़ देंगे सुखने के लिए सुख जाएगा तभी इसके उपर का दूसरा परदा लगाएंगे तो दोस्तो इस तरीके से आप दूसरा परदा लगाने जा रहे हैं तो आप लोग ध्यान से थोड़ा देखिए यहां पर गिलू लगाना पड़ता है ताकि जाके अच्छे से चपक जाए यह देख लीजिये ध्यान से यहाँ पर थोड़ा से गिलू लगा लेगे चारो साइड पर इस तरीका से थोड़ा थोड़ा डाल लेगे ताकि गैप ना रहे थोड़ा गिलू जादा हो जाएगा चलेगा मगर कम नहीं करना है इस तरीके से गिलू जो है अच्छे से डाल दे तो दोस्तों हमारे वीडियो ज इस तरीके से गिलू जो है डाल देंगे देखिए गिलू डालने में थोड़ा सा भी मतलब कमी नहीं करना है नहीं तो आवाज में कमी होने चालू हो जाएगा देखिए ध्यान से देख लिजे इस तरीके से गिलू डालना है ऐस की अे उसके बाद इस परदे को देखिए कैसे बैठाया जाता है इस वायर jour इस वायर को क्लेंगे जहे थुड़ा बीच में कर लेंगे ताकि नीचे फंशे ना कि उसके बादिकिक वैल को अच्छे से बैठा देंगे आ है उसके बाद देखे किनारे किनारे इस तरीके से दबाना है ताकि सारे परदे अच्छे से बैठ जाए तो दोस्तों आज हमारे साथ हैं विक्की भाई जो है इसका रिपेरिंग कर रहे हैं यह बोले थे हमारे साथ वीडियो बनाने के लिए तो आज इनके साथ हम वीडियो बना रहें तो बोले कि आप ही इसका पर्दा बनाईए और बताईए हमारे दोस्तों को कि इस तरीके से घर पे ही रिपेरिंग कर सके हैं आने वारवीडियो में भी भी हमारे साथ देख्की भाई रहेंगे, तो आप लोगो को प्यार और सपॉर्ट चाहिए, इस तरीका से दोस्तो चारो तरब से इस्पीकर जो है, बैठा लेंगे, पर देखो, देखे कि इस तरीके से बैठा रहे हैं, इस तरीके से बैठा लेंगे तो दोस्तों इस तरीके से जो है इस पर गिलू लगा लेंगे इस तरीके से गिलू लगा लेंगे गिलू लगाने के बाद उसके बाद क्या करेंगे इस पर एक साइड बैठा देंगे बैठाने के बाद इसको छोड़ देंगे, इसे थोड़ा दिर सुखना चाहिए, फिर दूसरे को बैठाएंगे, तो दूसरा, यह हमारे पास दूसरा, इसको क्या करेंगे, इस तरीके से फिर गिलू लगाएंगे, इस तरीके से, गिलू लगाने में सर्माना नहीं है, थोड़ इधर देख रहोंगे तो चार-फांच चेद यहां पर चेद है तो क्या करेंगे छेद को देख कर उसके बाद इसको चपकाना है इस तरीके से इसको चपकाना है यानि सुराग जो है छोड़ कर नहीं तो छेद बैटा देंगे तो कहीं इसकूयट करना हो सकता है उसके बात दोस्तों डूसरा भी आओ दोसरा उठाएंगे दूसरा भी उसी तरीके से बैठाएंगे यहाओ ले वर छोड़ागे छेद छोड़ने के बाद इसको यहां पर बैठा देंगे तो दोस्तों इस तरीका से इसको बैठा लेंगे देखिए इस तरीका से इसको गिलू लगा लेंगे इस तरीका से लगाने के बाद फिर से एक बार क्या करेंगे इसी तरीके से इसका सुराग जो छेद छोड़कर और यहां पर बैठा देंगे इस तरीका से बैठा देंगे देखिए आप बैठ गया बाकी एक हमारे पास और है उसको बैठाएंगे इस तरीके से last वाला वी उपर का सबॉर्टर हर उसको last वाले में बैठा लेंगे और इसको अच्छे से बैठा लेंगे तो इस तरीके से दोस्तों सारे सपोर्ट उपर के बैठा लिए हैं अब इसका आगे का कनेक्शन बाकी है तो कनेक्शन करेंगे तो दोस्तों जहां पर इसका क्वाइल का तार लिखला हुआ है वहां से एक सुराक मारना रहता है एक तो हो चुका है अब दूसरा भी कर रहे हैं कि इस तरीके से अराम अराम से देखिए हो गया दोस्तों इस तरीका से पीशे से एक तार जोड़ते हैं जो स्पीकर के लिए खास करके आता है उस तार को जो सुराक मारे हैं उस सुराक से इधर बाहर के तरफ लिका लेता है देख रहें तो पक्कर का मदद से हम इसको लिकार लें देखिए अभी लिकल गया है तो दोस्तों इस तरीके से दोनों तार को जो है बाहर लिका लिए हैं उसके बाद का connection करेंगे जो बीच में क्वाइल लगाए हैं उसमें से दो तार लिख ले रहते हैं तो उसका इसी में connection करेंगे तो दोस्तो क्वाइल के जो वायर है उसको थोड़ा सा उपर का जो है पेंट जो रहता है पॉलिस जो रहता है उसको हटाना पड़ता है इस तरीके बलेट के सहायते से इसको हटा लेंगे तो दोस्तो connection करने से पहले क्या करेंगे coil को चेक करेंगे क्वाइल को किस तरीके से चेक किया जाता देखें, multimeter लेंगे multimeter को continue पर कर देंगे उसके बाद coil को check करेंगे देखें तो दोस्तो multimeter का क्या करेंगे दोनों जो point और हैं हमारे पास पेस्ट है पेस्ट को पेस्ट को क्या करेंगे इसके तारों पर इसे इसके वायरों पर थोड़ा थोड़ा लगा लेंगे ताकि इसका जो है कनेक्शन सोल्डिंग जो है अच्छे से हो सके तो दोस्तों इस तरीके से क्या करेंगे देखिए इस तरीके से सोल्डिंग जो है चपका लेंगे इस तरीके से सोल्डिंग जो है देख रहे इस तरीके से दुसरे वाले तार पर भी सोल्डिंग जो पेश्ट जो है इसको अच्छे से ऐसे लगा लेगे इस तरीके को क्वायल का जो वायर है इस तरीके से थोड़ा नीचे दबा लेंगे देखिए इस तरीके से देखिए इस तरीके से लगाने के बाद देखिए दूसरे वाले तार पर इसको घुमाएंगे यानि ऐसे बांद देंगे ताकि एक दूसरे से हमारा तार जो है कनेक्ट हो जाए अब देखिए तार बांदने के बाद इसको सोल्डिंग करेंगे इस तरीके से जो देखिए हा जा लोगे अच्छे से शोलिंग हो रहा है इस तरीका से दोनों जो है तारों लोग , लिए-खति अच्छे से उसके बाद फूर देंगे तो दोस्तों आप क्या करेंगे को स्पीकर को चेक करेंगे सही इस परदा हमारा इस पर बैठा है कि नहीं में बैठा है क्वाइल सही है कि नहीं सही तो देखें इस तरीके से इसको चेक करेंगे यहां पर देखें यह को मल्टी मीटर से चेक करेंगे देखिए इसको जोड़े हैं जहां से सिपीकर के तार जोड़ने हैं वहां पर क्या करेंगे दोनों पॉइंट को रखेंगे देखिए अभी क्या हो रहा है आवाज आ रहा है sound अप आप लोगों सुनाई दे रहा होगा तो इसके मतलब सही है इस तरीके से दोस्तों स्वीकर का कनेक्शन किया जाता है तो दोस्तों अब सारे काम अवास से फटेन अधर उदर तर Germs tidak प्हालまず just कि इस टरीके से कायल पर गिलू डाल देता हैं उसके बाद दोस्तों देख रहे हैं आप इस साइड में कोई गया हुआ है यानी तर जो गया हुआ है दो तर कि इस पर क्या करेंगा गिलू को ठोड़ा सा ढाल देंगे इस तरीके से ताकि परदे में कोई लिएक नहों अवाज फटापटा ना आए है तो दोस्तो सारे काम करने के बाद उपर से एक परदा और चोटा सा दोकी कोई क्वाइश डीमा और से लगाए जाता है दोस्तों कि यह आवाज सही आए और अच्छे से अच्छे आवाज बनाएं वे दैसे बेश का आवाज आप जानते हैं बेश का वाज बहुत अच्छा बनाता है इसलिए इसको लगाया जाता है तो दोस्तों देखें वीडियो मीम बने रहें इस तरीके से गिलू डाल कर और इसके उपर अराम से रख दिया जाता है देखें इस तरीके से अब यह बेस बहुत अच्छा बनाएगा तो दोस्तों इसको चला के भी आप लोगों को दिखाएंगे अभी इसको कंप्लीट हो गया है अब थोड़ा टैम इसको सुखने देते है सुखने के बाद फिर से आप लोगों को इसको चलाएंगे और चला कर इसी स्पीकर को अच्छे से अच्छे से बजा के दिखाएंगे तो दोस्तों अब क्या करेंगे, speaker को check करेंगे, speaker को check करने के लिए मसीन लगा दिये हमने, देखें यहाँ, speaker का connection भी कर दिये है, देख रहे होंगे आप, यहाँ light का board भी लगा दिये था, अब क्या करेंगे, इसमें light देंगे, और speaker चालू करेंगे, मसीन में भी लाइट आ चुका है देखने आप मसीन में लाइट आ चुका है अब देखेंगे स्पीकर के साउंड पारा है और है तो दोस्तों देखिए अभी एस्पीकर का वाज आ रहा को अब स्थोड़ा स्लो में अधा रही है अभ द dabei दिनके स्टेज चाहरा है इतना वाच्छा आवा आप लोग देख रहा है